आज दे टाइम वीच जित्थे आपा लगातार स्टूडेंट्स भी थोड़े जे कन्फ्यूस ज़रूर होए पहने के कैनेडा स्ट्रेलिया ता पहला ही स्ट्रेलिया चाल दाया बड़ी ही सिलेक्टिड प्रफाइल जो है स्ट्रेलिया लिप्लाई कर साथे उपरों यूएस नो भी अगर देख देया ता ओथे वी इनने ज़ादा जो है स्टूडेंट नो चांस नहीं मिल रहे है ओथे पहुंचके अग्गो अपनी स्टडी करन दा ता जहे वी चों स्टूडेंट ली केड़ी चंगी ऑप्शन है जित्थे आइल्स नो लेके वी उनना नो पाइदे मिलन वाले ने असी आज गल फिनलेंड स्टडी विजा दी करन जा रहे हैं जरूर आसी वीडियो दे जरीए डिटेल्स नो तुसी समझो और इसे बैनिफेट्स भी असी ता अनू समझा आ जा रहे हैं इस वीडियो दे जरीए केड़ी-कडिया चंगिया ओप्शन ने उसे बारे भी जहनकारी रहेगी तांके स्टूडेंट जड़ा इस वीडियो देखके अपना मन बना सके किन्नी को वधिया ओप्शन आज दे टाइम वीच असी फिनलन स्टडी विजा नो भी समझ सकते हैं स्वागते जी सारंदा मेहां हर जोत को और और पूरी इंफरमे स्टूडेंट्स नो बहुत चंगी ओप्शन्स इना वीडियो से जरीए दे रहे हो कि कीवे स्टूडेंट जो है अच्छी ओप्शन्स ना लगे वदे अपने फ्यूचर दी सेटल्मेंट दे लही स्पाउस वीजा दे लही आजकल ओप्शन्स जो है स्टूडेंट लब रहे पूरे आप प्रोसेस नो ही समझना चाहांगे जरूर तांके जटा सुडेंट पहली वार भी फिन्लेंट स्टूडेंट वीजा बारे सुन रहे समझ रहे है तो एक एक पॉयंट जो है स्टूडेंट जो कंट्री है ताट इस इन यॉरॉप तो अगर आप यॉरॉप में अग तो अगर फिन्लेंट पास वीजा है तो आपके पास पहला तो बेनिफित यही होगा कि यॉव एफ पार्पमेट उसके बाद अगर मैं बात करूं तो फिन्लेंट एक ऐसी कंट्री है जहां पर अगर स्टूडेंट है वो चाहे विदाव टाइल से अप्लिकेशन करना चाहे तो yes, students can apply their application without tiles और अगर कोई student है जो कि ऐसी option चाहता है कि नहीं मैं किसी ऐसी option में apply करना चाहता हूं या चाहती हूं जहां पर spouse जो है हमारा spouse है वो चाहते में जा सके तो again जहां पे आप्लाई कर सकते हैं, यह स्पाउस अप्लिकेशन सार एकसेप्टेबल, देर इस नो प्रॉब्लम अब अगर मैं प्रॉसेस की बात करो तो फिनलेंड का प्रॉसेस की मैं स्टेप वी स्टेप आप लोगों को बताऊंगी, सबसे पहले तो आपका मैक्सिमम जो गैप वो 5 years तक का gap है, वो acceptable हो जाएगा फिनलेंड में, दूसरी चीज है, without IELTS, yes, you can apply your application, third, अगर आप बैचलर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो simply you can apply in the bachelor's, लेकिन अगर आप मास्टर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, तो फिनलेंड का जो rule and regulation है, वो यह कहते हैं मास्टर्स में apply करने के लिए, you should have the 16 year of education, यानि कि आपके पास इंडिया में 4 साल की graduation होनी चाहिए, अब बहुत सारे students ऐसे होते हैं, जिनकी जो BBA होता है, B.com होता है, BA होता है, देने कि 3 year का उनका duration होता है, bachelor's का, as per our education system, so essay में क्या किया जा है, essay में students बिल्कुल जा सकते है अगर उनने bachelor's के बाद कोई post graduate diploma किया है, और अगर उनके 60% marks है, तो yes students can apply for the master's, तो आप बिल्कुल master's के लिए eligible हो जाते हैं, या फिर अगर आपने PG diploma नहीं किया है, bachelor's के बाद अगर आपने master's किया है, but again that should be 60% आपके होने चाहिए, तो again you can apply your application in Finland, यह बहुत important चीज़ है, ब आपकी 16 year of education acceptable होगी and the percentage should be 60% अगर आपने post graduate diploma या master's किया है, उसके बाद यह है कि जैसे ही आपका offer later आजाता है, तो आपको tuition fees pay करनी होती है, तो जो tuition fees रहती है, वो एक साल की tuition fees रहती है, 7 से 9 लाग के करीब, उसके बाद student को funds show करने पड़ते हैं, तो funds की requirement बिल्कुल रहेग तो अगर मैं बात करूँ Indian currency में, तो somewhere around 25-27 लाग के जो requirement है funding की वो रहती है, तो वो दिखाने पड़ते हैं, so funding भी वो पूछेंगे आपसे, but yes, you can discuss, हम आपकी profile को बिल्कुल discuss कर सकते है, there is no problem at all, बहुत जादा ऐसे वाले rules नहीं है कि आप अपने documents ही ना clear कर पाओ, तो यह आपको जो master's के बाद या bachelor's के बाद आपको जो post study work visa है, वो 2 years का मिलेगा, तो अगर आप इनलेंड में भी जाते हो, post study work visa है, during the studies, yes, you can work, आप वहाँ पे भी work कर सकते हो, 20 hours per week, आप काम कर सकते हो, तो आपके लिए मैं in short, दुबारा से, अगर मैं repeat करू इन चीजों को, तो 5 FIRE का gap acceptable है, number one, IELTS की कोई requirement नहीं, अगर आपने IELTS नहीं भी किया, तो भी आप apply कर सकते है, spouse visa application is acceptable, अगर आप अपने spouse के साथ जाना चाते हो, तो बिलकुल आप जा सकते है, bachelor's and master's दोनों ही आप कर सकते है, अगर आपके पास 3 साल की graduation है, तो एक साल का, अगर आपने PG diploma किया मैं जरूर अनिता जाना चाहूंगी, प्रसेस नों पूरा टाइम में तहीं किनना लग जाना है, रिजल्ट देले ही, तांके स्टुडेंट हाद चीज नों समझ सकना, मैम इस टाइम पर जो प्रोसेस में टाइम लग रहा है, वो at least 2-3 महेने का टाइम लग रहा है, because सारे ज स्टुडेंट है, या जो स्टुडेंट है, वो अक्टूबर में प्लान कर रहा है अपनी एजुकेशन के लिए, तो यह पॉफेक्ट टाइम है, उनके लिए अपलाई करने के लिए, क्योंकि MBC भी एक महेना आराम से ले लिए, वीजा डिसेशन के लिए, ठीक है, बल्कुल स्टुडेंट तो हरे एक पॉइंट जरूर क्लियर हो गया, असी अपने वलो हमेशा ये कोशिश का दिया के स्टुडेंट तो पूरी राइट इंफोमेशन अपनी वीडियो से जरीए पहुंचाईए, तो आज अपां, फिन्नेंट स्टुडी वीजा बारे गाल किती है, अब अगर उसी आप्लाई करना चाहिए, पुरी इंफ्रमेशन तुसी स्टुडेंट जना शेयर किती है, अशी अगोवी स्टुडेंट लीक बारे अनधे रागे, फिलहाली देऊजी इजाज़ा, तो आखे अखे अशेस्मेंट कार के राइट आप्शन सानों गाइड किती झाल झाल